नमस्कार, मैं हूँ सुरेंदर मिस्र, आप देख रहे हैं नेटवर्क महानगर मुंबई में इस समय गड़े सोचो की धूम है मुंबई में सबसे अमीर माने जाने वाले गणपती मंडल GSB सेवा मंडल ने इस बार 266 करोर रुपे का भीमा करवाया है इस मंडल के गणपती को इस बार 20 करोर रुपे के अभूशोर से सजाय गया है आज हम आपको मुंबई के सबसे अमीर गणपती के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि मुंबई के माटूंगा में अस्थापित है इस मंडल की खास बात यह है कि यहां बपपा की पूजा आरजना विशेश बैदिक्तिरीत रिवास से की जाती है यहां करीब 50,000 भक्तों को प्रदिन आधे खोपरे में परसाद भर कर दिया आता है इसलिए इन्हें आधा खोपरा वाला गणपती भी कहा जाता है जीएसबी से वा मंडल की सुरुआत उन्री सुक्यावन में हुई इस बार यहां का पंडाल 70,000 भर फिट में फैला हुआ है इस बार गणेश जी करीब 20 करोर रूपे के सोने, चांदी, हीरे तथा अन्य बेस कीमती नगों के अभूशन धारन किये हुए है इनकी सुरुक्षा और निगरानी के लिए करीब 65 CCTV कैमरे लगाए गए हैं इसके अलावा 5000 से अधिक सुरुक्षा कर्मी वा मंडल के कारकरता भी ब्योस्था में तैनाथ है GSB सेवा मंडल की खास्यत ये भी है कि इस मंडल से जुड़े हुए पताधिकारी जो पूरी दुनिया में फैले हुए हैं गनपती उत्सो पर गनपती की सेवा के लिए मुंबई आ जाते गनपती खाका मोदया मंडल मुर्ची मोदया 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 यहां पांच दिनों तक चलने वाले भंडारे की भी एक अलग खासियत है यहां प्रदिन अलग लग बेंजन महाप्रसाद के रूप में भक्तों को खिलाए जाते हैं क्रेंपसी भाक ओड़या मंगल मुर्ची मोड़या मंगलु मुर्ची मोगया जीएसबी सेवा मंडल के टरस्टी आरजी भट ने बताया कि मंडल के गनेश जी की मुर्थी 14 फिट उची है चूकी गनपती करोर रुपे के आभूशन धारन किये हुए हैं इसलिए इस बार करीब 266 करोर रुपे का बीमा कराया गया है जागा झोकी है